हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से। मैं हूं Vishvaa. तो आज का ये वीडियो सवाल के जवाब में है। सवाल ये है कि Microsoft Word में curve लाइन कैसे बनाते हैं। तो देखिए, curve लाइन बनाने के लिए आपको सबसे पहले ऊपर के रिबन में इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है। उसके बाद शेप्स में जाना है, इसके ड्रॉप डाउन पर क्लिक करिए और यहाँ लाइन, लाइंस वाले सेगमेंट में आपको यहाँ पर देखिए ये है curve का ऑप्शन। अच्छा, ऑप्शन तो आपको यहाँ मिल जाएगा, लेकिन इसको बनाने में एक ट्रिक इस्तेमाल करनी पड़ती है, इसलिए ये वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा। तो सबसे पहले इस curve पर हम क्लिक कर देंगे। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए प्लस साइन बन करके आ गया। अब ध्यान से देखिएगा हमें क्या करना है। सबसे पहले आपको एक सीधी लाइन खींचनी है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पर देखिए सीधी लाइन खींच दी। अब ट्रिक जो है वो ये है कि आपको डबल क्लिक करके अपना फिंगर जो है वो टच पैड पे रखे रहना है, उठाना नहीं है। मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, मैं टच पैड इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो आपको डबल क्लिक करने के बाद अपना जो फिंगर है वो टच पैड पे रखे रहना है, उठाना नहीं है, ठीक है। तो ये मैंने डबल क्लिक किया, अब मैंने फिंगर अभी रखा हुआ है। उसके बाद जिधर आपको मोड़ना हो, मान लीजिए कि इधर मोड़ना हो तो आप इधर मोड़ दीजिए, ऊपर मोड़ना हो तो आप ऊपर मोड़ दीजिए, जिधर भी आपको मोड़ना हो। तो मान लीजिए कि हम यहाँ मोड़ना चाहते हैं, उसके बाद डबल क्लिक करके आप फिंगर हटा लीजिए। डबल क्लिक किया, फिंगर हमने हटा दिया, यह curve लाइन हमारी बन गई।